Harsingar या पारिजात का पौधा और फूल। Harsingar की पत्ती के फायदे व उपयोग। पारिजात के पत्ते के लाभ। Harsingar को पारिजात भी कहा जाता है। इसके सफ़ेद नारंगी रंग के खुशबूदार फूल रात को खिलते हैं और सुबह होते ही गिरने लगते हैं, जिससे पेड़ के नीचे फूलों की चादर सी बिछ जाती है। Harsingar को इंग्लिश में नाइट जैस्मिन कहते हैं। Harsingar को पारिजात भी कहा जाता है। सामान्य बुखार, फीवर जैसे वायरल फीवर, मलेरिया बुखार, चिकनगुनिया, डेंगू फीवर आदि को ठीक करने में फ़ायदा करता है। Harsingar शरीर में फीवर पैदा करने वाले बैक्टीरिया, पैरासाइट को बढ़ने से भी रोकता है। Harsingar के चार पांच पत्ते, तुलसी के चार पांच पत्ते, अदरक एक इंच, दालचीनी का टुकड़ा, तीन चार काली मिर्च कूट कर दो गिलास पानी में धीमी आंच पर उबाल लें। जब यह पानी लगभग आधा हो जाए तो गैस बंद कर दें और बर्तन ढक दें। पाँच दस मिनट बाद छान कर धीरे धीरे पिएं। दो तीन बार पीने में ही लाभ होने लगेगा। लो प्लेटलेट्स काउंट बढ़ाए। डेंगू, चिकनगुनिया जैसे बुखार और हेपेटाइटिस आदि बीमारियों में ब्लड प्लेटलेट्स काउंट तेजी से गिरने लगते हैं। ऐसे में Harsingar की पत्तियों का काढ़ा जरूर पिया करें। यह ब्लड प्लेटलेट्स काउंट को बढ़ाने में मदद करता है। इम्यूनिटी, रोग प्रतिरोधक क्षमता। कोरोना वायरस से बचाव के लिए बहुत से लोग घरेलू आयुर्वेदिक काढ़ा पी रहे हैं। इस काढ़े में Harsingar के दो तीन पत्ते भी मिलाकर उबाला करें। रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने में Harsingar की पत्तियां लाभकारी हैं। Harsingar से गठिया, आर्थराइटिस, घुटने और जोड़ों का दर्द का इलाज। बहुत से लोगों ने Harsingar के पत्ते का उपयोग हड्डी के इन रोगों में प्रयोग करके लाभ उठाया है। एक दो महीने नियमित रूप से Harsingar के तीन चार पत्तों को पानी में उबालकर सुबह शाम चाय जैसे एक कप पी लिया करें। Harsingar की पत्ती को पीसकर हल्का सा गर्म कर लें। इस पेस्ट को घुटनों पर सहने लायक गर्म रहने पर लगा लें। ये उपाय भी फायदा करता है। रिसर्च में पाया गया है कि हड्डी आर्थराइटिस के दर्द और सूजन में Harsingar की पत्ती का अर्क प्रभावकारी है। लीवर बढ़ना या फैटी लीवर, इस बीमारी में जिगर का आकार बढ़ने लगता है, जिससे पाचन और रक्त संबंधी समस्याएं होने लगती हैं। फैटी लीवर के इलाज के लिए सात आठ Harsingar के पत्तों का रस में अदरक का रस, शहद मिलाकर सुबह शाम लेना चाहिए। इससे लीवर स्वस्थ होता है और उसकी क्षमता ठीक होने लगती है। सूखी खांसी, अस्थमा, ब्रोंकाइटिस, ड्राई कफ, अस्थमा, ब्रोंकाइटिस में सांस लेने में समस्या और कंजेशन में Harsingar के फूल और पत्तों की चाय पीना फायदा करता है। इसके लिए तीन चार Harsingar की पत्ती व कुछ फूल, एक इंच अदरक का टुकड़ा घिसकर एक गिलास पानी में डालकर उबालें। जब ये पानी एक कप जितना हो जाए तो छान लें। इसमें एक चम्मच शहद मिलाकर चाय जैसे पिएं। पेट के कीड़े। पेड़े और बच्चों के पेट में कीड़े, round worms and thread worms होने से उनके विकास पर असर पड़ता है। इसमें पेट में दर्द बना रहता है और भूख नहीं लगती। इन कीड़ों की समस्या ठीक करने के लिए सुबह शाम खाली पेट Harsingar की पत्तियों के पाँच एम एल ताज़े रस में दो काली मिर्च के चूर्ण को मिलाकर पिएं। स्किन पर बढ़ती उम्र का असर करे कम। Harsingar के पत्ते का रस किसी तेल में मिलाकर मालिश करने से बढ़ती उम्र के लक्षण कम होने लगते हैं। इसकी पत्तियां एंटीऑक्सीडेंट गुणों से भरपूर हैं, जो कि फ्री रेडिकल्स को ख़त्म करके इसके पत्ती का एक्सट्रैक्ट ना मिलने पर Harsingar एसेंशियल ऑयल का उपयोग भी किया जा सकता है। शुगर के रोगियों के लिए भी लाभदायक। डायबिटीज़ के रोगी भी Harsingar की पत्ती के गुण का लाभ उठा सकते हैं। सुबह शाम इसकी पत्ती का दस एम एल रस या पत्ती का एक कप काढ़ा पीना ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करने का काम करते हैं। Harsingar के फूलों के रस में भी एंटी डायबिटिक इफेक्ट होता है। एनीमिया, रक्त की कमी। आयुर्वेद के अनुसार खून की कमी के रोग में Harsingar की नरम पत्तियों का रस, अदरक का रस, शहद में लौह भस्म मिलकर सेवन करने से खून बढ़ता है और शरीर की कमजोरी, चेहरे का पीलापन दूर होता है। Harsingar से साइटिका की बीमारी का इलाज। पैरों में साइटिका दर्द के रोगियों को Harsingar पत्तियों का काढ़ा नियमित पीना चाहिए। इसके लिए तीन चार Harsingar की पत्तियों को कूट पीसकर पानी में उबालकर छानकर दिन में दो बार पीना चाहिए। दाद, फंगल इन्फेक्शन, खुजली का इलाज। Harsingar की दो तीन पत्तियों को पीसकर दाद वाली जगह पर दिन में एक बार लगाया करें। कुछ दिन के बाद में दाद ठीक हो जाएगा। इसकी पत्तियों में स्किन के फंगल इन्फेक्शन को ठीक करने के गुण भी होते हैं। Harsingar की छाल बार्क का उपयोग। Harsingar की छाल का काढ़ा मसूड़ों से खून आना, अल्सर और आंखों के रोग को ठीक करता है।
मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा के नोटिफिकेशन पाएं, मेरा मोटिवेशन बढ़ाएं।